Hi friends, welcome to my channel cook with Upasna. आज मैं आप लोग लेके आई हूँ लाल चने की अचार की रेसिपी। अब तक आपने तो बहुत तरह के अचार का स्वाद लिया होगा, लेकिन आज मैं आपको इस लाल चने से अचार बनाना बताऊंगी। ये फटाफट बनने वाला अचार बहुत ही आसान होता है और आप इसे बनाकर कई दिनों तक खा सकते हैं। खासकर ये बच्चे बड़ों सभी को बहुत ही पसंद आता है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर बनाते हैं। chana ka achar बनाने के लिए सबसे पहले हमें चने को भिगाना है। तो चने को नॉर्मल पानी में नहीं भिगाना है, ये खट्टा पानी है, आम का अचार का पानी, जो अचार बनाते टाइम पानी निकलता है ये वो पानी है। अब इस पानी में हमें चने को डाल देना है। अब इस खट्टे पानी में चने को डाल के 2 दिन के लिए छोड़ देना है, क्योंकि खट्टा रहने के कारण चना को फूलने में 2 दिन का टाइम लगता है। आप मेरे वीडियो में जाके देख सकते हैं आम का अचार, उसी से मैं ये पानी ली हूँ। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी। अब देखिए 2 दिन हो गया है, चना पूरी अच्छी तरह से फूल गया है और इसका क्वांटिटी भी कितना ज़्यादा हो गया है। अब इसे हमें एक स्ट्रेनर में छान लेना है, पानी को अलग कर लेना है और चने को अलग कर लेना है। अब हमें लेना है kaccha aam. मैं यहाँ पे 1 पाव चना का बना रही हूँ, तो इसलिए आधा किलो आम ली हूँ। अब kaccha aam को अच्छे से छील लेना है। छील के ग्रेटर से इसे कद्दूकस कर देना है। इसे बारीक नहीं काटना है, कद्दूकस करने से अचार बहुत ही अच्छा बनता है। देखिए इसे कद्दूकस कर लेना है। अब देखिए हमने सारे आम को कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें हम नमक डालेंगे। नमक थोड़ा सा ही डालना है, क्योंकि चना में पहले से ही नमक है और हल्दी भी है, इसलिए हमें सिर्फ आम भरी नमक हल्दी डालना है थोड़ा थोड़ा। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आम में पूरा मिल जाएगा। जैसे ही नमक डालेंगे वैसे ही आम में पानी छोड़ना शुरू हो जाएगा। तो यदि आप चने का अचार बिना फुलाए बनाना चाहते हैं तो आप इसी में एक मुट्ठी चना डाल सकते हैं और जैसे ही चना आप डालेंगे तो ये आम के पानी में चना पूरी अच्छी तरह से फूल जाएगा। तब फिर आप अचार आराम से बना सकते हैं। अब देखिए पूरी अच्छी तरह से मिल गया। जैसे ही हमने नमक डाला वैसे ही देख सकते हैं गीला गीला हो गया है, पानी छोड़ दिया है। तो इस तरह से भी आप बनाएंगे तो चना का अचार बहुत ही अच्छा बनेगा। अब इसे हम 1 घंटे के लिए छोड़ देंगे। अब देखिए हमने सारे चने को एक स्ट्रेनर में निकाल लिया था। अब इसे हम एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे 1 पाव चना दी थी, ये फूल के कितना सारा हो गया। इस हिसाब से आप चने को डालें। अब इसी चने में हमने जो नमक और हल्दी डाल के आम को रखा था, अब चने के ऊपर डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे अचार का मसाला। ये नॉर्मल अचार का मसाला है जो हम सब अचार में डालते हैं। यदि आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मेरे आम के अचार की वीडियो में देख सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, ये तीखा नहीं है, सिर्फ मैं कलर के लिए डाल रही हूँ, और आधी छोटी चम्मच हींग पाउडर। और इसमें अब सरसों तेल डालेंगे। सरसों तेल मैं यहाँ पे ठंडा ही ली हूँ, गर्म करके नहीं ली हूँ। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ये अचार बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। चना रहने के कारण बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे।
आप देख सकते हैं कि अचार का कलर कितना अच्छा आया है। अब इस अचार को मिक्स करके हमें एक कांच की बॉटल में डाल के 2 से 3 दिन के लिए धूप में रख देना है। 2 से 3 दिन में काफ़ी अच्छी तरह से अचार पूरी बन के रेडी हो जाएगा, ख़राब भी नहीं होगा और ये अचार लगभग 6 महीने तक कुछ भी नहीं होता है। और इस अचार को पराठा, पूड़ी किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। फ्रेंड्स, अब ये चने का अचार बन के रेडी हो गया है। अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।